अगर आपको पेंटिंग करने का शौक है, तो बहुंच जाए एक ऐसे कैफे में, जिसे पेंटिंग कैफे का नाम दिया गया है, इसकी शुरुवात तहजीब के शहर लखनों में की गई है, और यह पत्रकार पुरम चौराहे पर इस्तित है, इस कैफे की खास्यत यह है कि सिर् वन हंड़न्ड नाइटि फाइव रुपीज में आप घंटों बैट कर यहां पेंटिंग कर सकते हैं, यहां पर कलर से लेकर आपको कैनवास, कैप और तो और बैग दिये जाएंगे, अपने आइडिया को उनके उपर उकेरने के लिए, आप घंटों बैट कर यहां पेंटिं भी कह सकते हैं, यह युवाओं का अड़ा बन गया है, युवा इसे खूब पसंद कर रहे हैं, खास तोर पे गल्स का यह हब बन गया है, यहां गल्स जाती हैं, पेंटिंग करती हैं और अपने दोस्तों के साथ अलग अलग आइडियास को कैनवास पर उकेरती हैं, इस कैफ और होट कॉफी काफी मशूर है, इस कैफे में स्टूडेंट्स भी अपने टीचर्स के साथ पहुंचते हैं और पेंटिंग करना सीखते हैं, इसके शुरुआत की हैं लखनों के ही रहने वाले महिमा और अकीद ने, चलिए जानते हैं इस कैफे की खासियत आपका नाम क्या है? है, मेरा नाम महिमा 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 है, और आपके काफे का नाम है दा कॉफी पैलेट, यह पत्रकार पुरम गोमतिनगर रेल्वे स्टेशन के पास में है, इसकी ओपनिंग हुई है 2022 में, और आपने यह तो कॉंसेप्ट लाएं है, जिहां पे लोट करके आ आर्ट के टच को रखते हुए, पैलेट नाम भी दिया है, और इसको इसी लिए और ग्रो करने के लिए हमने यहां पर आपका कॉंसेप्ट की आ है, तो मतलब यहां पर लखनों में यह फर्स टाइम है और यहां पर कोई ऐसा भी कैफे है नहीं, जहां पर आर्ट का कॉंसेप और आर्ट के लिए यहां पर क्या रेट है, कितनी दिर बैटना होता है, कुछ फिक्स है क्या है? यहां पर आपका का जाए है, और इस आपका का काहता है, उच्छा लगा बहुत ही यूनिक है और बहुत सारी अक्टिप्टीज कर सकते हैं, तो यह इसकी यूनिकन्स को इन्हांस करता है मैं सिंद्री इत मैसेज इसमें सारी चीजे मतलब कलर पेंटिंग जो है करने के लिए पहली बार देखा है यहां पर आसपास तो ऐसा कभी देखा नहीं कैफे में वह भी पहला है लेकिन बढ़िया है कुछ नहीं खाली दिमाग बैटे-बैटे यही सब करने का तो अगर आपको भी है पेंटिंग का शौक तो पहुंच जाए इस कैफे में लखनों से अंजली सिंग राजपूत की रिपोर्ट न्यूस 18